एक कुंडली सौ समाधान देश की हर जोतिश्य पद्धती के समावेश के साथ सम्पोर्ण आकर्षिक और सबसे सटी एस्ट्रोसेज ग्रिहत कुंडली आज अभी लें क्यूंकि भविश्य में ही छिपे हैं जीवन के संकेट जैश्री गनिशायनमह दोस्तों स्वागत है आप सभी का दुनिया के नंबर वन जोतिश यूट्यूब चैनल इस्ट्रोसेज टीवी पर हर हफ्ते की तरह मैंने हराजबुत आपके सामने लेकर आए हूँ सापताहिक राशिफल पर्क बस इतना है कि आज आप मुझे देख नहीं सिर्फ सुन पाएंगे क्योंकि आप सब की तरह ही मैं भी लॉकडाउन को सफल बनाने के लिए प्रतिवध हूँ आप तो जानते ही हैं कि दुनिया में फैली महा मारी अपने देश में भी कहर बर पा रही है इससे बचाओ के लिए हमारी सरकार ने कुछ दिशानरदेश जारी किये हैं जिसमें ओफिस बंद रखना और सोशल डिस्टेंसिंग खास नरदेश है सरकार के नरदेश और अपनी सोशल रिस्पॉनसिबिटी निभाते हुए मैं आज स्टूडियो से नहीं बलकि घर से ही आपको राशिफल बता रही हूँ साथ ही आप सभी से यहां आगरा कर रही हूँ कि आप भी अपनी सोशल रिस्पॉनसिबिटी निभाईए और 14 एप्रिल तक खुद को क्वेरिंटाइन रखिए घर पर ही रहे और आप अपना पूरा खयाल रखिए चलिए बात करते हैं आपके साप्ताहिक राशिफल की एप्रिल महीने का यह आने वाला सप्ता आपकी राशिफल के लिए क्या लेकर आने वाला है यह बताऊंगे आपको मैं इस साप्ताहिक राशिफल में इस राश्रिफल से आप जान सकते हैं कि नया हफ्ता आपके लिए कैसा रहने वाला है साथ ही आपको इस बात की भी जानकारी मिलती है कि आने वाले सब्ता हमें आपको जो है आपकी जीवन के किस पहलू पर आपको थोड़ा उतार जड़ाओ का सामना करना पड़ सकता है और कहां आपकी लाइफ एकदम आसानी से बीतने वाली है तो चलिए 6 से 12 अप्रेल के सापताहिक राश्रिफल के बारे में बात करते हैं और इसमें हम चर्चा करेंगे जीवन के अलग-अलग पहलू के विश्वय में जैसे आर्थिक जीवन, पारिवारिक जीवन, करियर, प्यार, शादी, इत्यादी के लिहाद से आने वाला समय आपके लिए क्या लेकर आने वाला है इस बात को जानने की जो आपकी जग्यासा है उसको खतम करने के लिए मैं यहां आप सभी के सामने हाजिर हूँ इस सब्ताहिक राशीफल में जो हम भविश्यवारी आपको बताएंगे ये आपके जो है वैदिक जोतिश की गणा पर आधारित है तो इसमें आपके बहुत सारे सवाल हैं सिर्फ मैं दिखाई नहीं दे सकती हूँ सिर्फ सुनाई दोंगी लेकिन आपके सभी सवालों का जवाब आपके लिए मैं लेकर आई हूँ तो वीडियो को अन तक जरूर देखे और हमारे साथ बने रहें सबसे पहले राशी फल्व की बात करेंगे लेकिन उससे पहले हिंदू पंचांग जाल लेते हैं यानि इस हफ़ते का हिंदू पंचांग क्या कहता है अब बताते हैं आपको सब्धा होने वाले कौन-कौन से गोचर हैं जो 6-12 एप्रिल के बीच में होने वाले हैं तो इस सब्धा बुद्ध ग्रह अपना राशी परिवर्तन करेंगे इस दौरान बुद्ध जो है वो कुम्भ राशी से निकलकर 7 एप्रिल को मीन राशी में प बदलते हैं तो उनकी गति के नुसारी आपकी राशी पर असर देखने को मिलेगा जनम दिन भी है कुछ जो है मश्रूर हस्तियों का उनको बारे में भी हम आपको बता देते हैं हमारी देश ले कुछ ऐसे नामचीन सितारे जिनका जनम दिन आने वाला है 6-12 की बीच में इस के बाद 7 अप्रिल को अक्टर जीतेंद्र और डेरेक्टर राम गुपाल वर्मा का जनम दिन आता है इसके बाद 8 अप्रिल को साकिब सलिम नौ इप्रिल को जया भाधूरी बच्चन और स्वरा भासकर का जनम दिन आता है इसके बाद मश्रूर डांसर टेरंस लुईस और आईशा टाकिया का जनम दिन 10 अप्रिल को आता है और अंत में 11 अप्रिल को मश्रूर डेरेक्टर मोहिट सूरी का जनम दिन आता है तो यह कुछ ऐसे मश्रूर असती हैं जिनका जनम दिन आता है 6-12 की बीच में और बताने का में रीजन है आप कमेंट नीचे आते रहते हैं और आप बोलते हैं लगे हमें कुछ अलावा भी जानकारी दी जायाए तो आपको जो है गोचर के बारे में जोतिश्ट размijn के बारे में जनम दिन विशेष हमने नया शुरू किया है इसके बारे में आप जरूर अपनी राय नीचे लिखे कि ये सेगमेंट आपको कैसा लग रहा है अगर इस सेगमेंट से जुड़ी कोई सला है तो जरूर आप वो भी लिखे और आपके हर एक सला को हम अपने इस वीडियो में शामिल करने की कोशुश करेंगे तो ये सारे जानकारिया होंगे हफते से जुरूरी और आप में मुद्दे पर आते हैं यानि आपके राशी फल पर तो राशी फल की शुरुआत करते हैं और आपको बता दे कि राशी फल चंद राशी पर आधारी थे यानि मून साइन बेस्ट है तो जिसको अपनी चंदराश्री नहीं पता है जो पहली बाद हमारे वीडियो को देख रहे हैं वो नीचे description box में दिएगर link पर click कर सकते हैं और वहां click कर करके अपनी चंदराश्री का पता लगा सकते हैं तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं सबसे आखरी राशी यानी मीन राशी के जातकों की चंद्रमा इस सब्ताह मीन राशी के जातकों के लिए छटे, साथवी, आठवी और नौवे भाव में गोचर करने जा रहा है सब्ताह की शुरुवात आश्राजनक साकरात्मक रहेगी और सब्ताह के मद्धि तक आपकी उत्पादक्ता बनी रहेगी पृतियोगिता के आपके छटे घर में चंद्रमा की गतिया आपके नौकरी और व्यविसाय के लिए लाभकारी साबित होगी नई नौकरी तलाश कर रहे थे तो इस दौरान आपको अच्छा उसर मिल सकता है वहीं वरतमान संस्थान में भी आपको पदोनती मिलने की संभावना है रिटिगेशन, कोटक चहरी का मामला यदि कोई है तो साकरात्मक दिशा में आगे बढ़ सकता है प्रित्योगी परिक्षा के लिए अध्यान करने वाले या उच्छ अध्यान के लिए धन की तलाश करने वाले चात्र लाभकारी परिणाम प्राप्त करने में सक्षम होंगे आगे चंद्रमा का गोचर आपकी साथवे भाव में रहेगा जो आपके सम्मंद व्यापारिक साज्योदारी पेशे और व्यवसाय का भाव है चंद्रमा के अस्थिती पेशे के संदर्व में आपको वांचित फल प्राप्त होंगे व्यक्तिगत जीवन में मौजूदा विष्टों में सामंजस से बढ़ेगा और बहतर सुक्सुविधाओं की तरफ आप अगरसर होंगे आपको माता और माता तोलेस्त्रियों से समर्थन और आश्रवाद मिलेगा व्यवसाई अपनी व्यवसायों का विस्तार करने में सक्षम होंगे क्योंकि पूर्ण चंद्रमा उनके प्रियासों में उनका समर्थन करेगा मीन राशी वालों के लिए सप्ता का अगला भाग थोड़ा खठिन रहेगा चंद्रमा का गोचर आपकी अश्टम भाव में दर्शाता है कि बच्चों से सम्मंदिच को समस्याईं आपका अधिकाश नमें ले सकती है छात्रों को अपनी अध्यान में कुछ परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है जिसके परिणाम सरूप परदर्शिन में कमी आएगी आपकी करकश और कठोरवानी की वज़े से आपके हाथ से कई औसर आप गवा सकते हैं इससे आपकी फाइनेंस सम्मंदी समस्या बढ़ सकती है जो तनाव को और बढ़ा देगी स्वास्त विश्येशकर्प आँखको का भी इस अवधी में आपको ध्यान रखना चाहिए इस गोचर में आपको अपनी अंतर दुष्टी में विश्वास रखना है और मन की आवाज को सुनना है जिससे आपको सफलता मिलने में मदद मिलेगी सपता का अंतिम भाग चंद्रमा आपके नमंभाव में विराजित होगा जिससे आपको अपनी कारेत को दुष्टा देने में थोड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है जिससे बेवजय तनाव और चिंता के स्थिती उत्पन हो सकती है आपका स्वयम पर से अपनी श् गोचर से अच्छे लाव प्राप्त हो सकते हैं कई बार आप चाहकर भी ना नहीं कह पाते जिसकी वज़य से आप काफी काम अपने हाथ में ले लेते हैं और अनावश्यक तनाव का शिकार होते हैं हाला कि यह गोचर अध्यात्म से जुड़ने के लिए बहुत शुब तो सब्ता मिश्रित परिनामों के और संकेत देदा है प्रेम जीवन के लिए चुकि चंद्रमा पांचवे घर का स्वामी है इस अवधी के दौरान आपके जीवन साथी के अपक्षाएं आपसे बढ़ी हुई रहेंगी इसलिए अपने साथी के साथ जितना संभव हो उतना स समय बिताएं और उन्हीं अपने पसंदिदा स्थानों पर ले जाएं यह नीशित रूप से रिष्टों को मजबूत करने में मदद करेगा वभाहित जातकों के लिए बुद्ध की दुर्बल स्थिति यह दर्शाती है कि जीवन साथी से इस पश्ट समाद रखने से आपको रिष्टों में जरूरी स्थर्ता लाने में मदद मिलेगी उपाय की बात करें तो दूद में हर्दी डाल कर पिए भागिस्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से धाई स्टार्ट तो जाना हमने कि 6 से 12 एप्रिल के बीच का यह साथ दिन कैसा बीतेगा आपके लि जो हमने आपको वीडियो की ृइयर शुझा कर सकते हैं जतना सोशल डिस्टेंसिंग कर सकते हैं उतना सोशल डिस्टेंसिंग करें लोगों से दूर रहे से रहें और उन कामों को करें जिनको पहरने के लिए आप सोचते थे जब आपकी लाइफ बहुत ब्सी होती थी या lost जनम दिन आते हैं इस अफते में उनको भी जनम दिन की धेर सारी शुक का आमना है मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में तब तक हसते रहें मुस्कुराते रहें और किसी का दिल मत दुखाईए नमस्कार